कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस क्लास में science, social science class 8 का चैप्टर टू, चैप्टर 2 कवर करेंगे। इससे पहले भी, अ, हमने दो वीडियो बनाया हुआ है, जिन बच्चों ने नहीं देखा है उसको देख लीजिएगा ताकि आप लोगों को क्लियरली समझ में आएगा। इस ट्यूटोरियल क्लास में हम देखेंगे कंजर्वेशन ऑफ लैंड रिसोर्सेज, ठीक है। तो जो है क्योंकि अभी हमने देखा कि लैंड जो है डिग्रेशन हो रहा है उसका, मतलब कि ज़्यादा फर्टिलाइजेशन का यूज करने से जो है उसकी प्रॉपर्टी जो है लूज़ हो रही है, ठीक है। लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, सॉइल इरोजन होता है, डी डिजर्टिफिकेशन हो रहा है, इन सबसे जो है ये हमारे इन्वायरमेंट के लिए एक थ्रेट है, ठीक है। ये इन्वायरमेंटल जो है थ्रेट्स हैं, ठीक है, जो अभी मैंने डिस्कस किया, जैसे कि आपका लैंड डिग्रेशन हो गया, ठीक है, लैंड डिग्रेशन। तो ये land degradation, D, D A T I U N है। लैंड डिग्रेशन में क्या होता है कि हम जो है फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं, ठीक है, फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं, रेगुलर फर्टिलाइजर्स का यूज़ करते हैं, उसके बाद में हम पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं। तो इन सबसे क्या होता है कि हमारा जो लैंड की प्रॉपर्टी है, अगर हम बहुत ज़्यादा में मात्रा में हम यूज़ करते हैं तो जो है ये लैंड जो है डिग्रेडेशन हो जाता है इसका, ठीक है, मतलब उसकी प्रॉपर्टी जो है लूज हो जाती है। नेक्स्ट जब भी हम उस क्रॉप को अगर हम, अ, जो है नेक्स्ट क्रॉप को हम जब उगाएंगे तो उसमें जो हमें इससे भी ज़्यादा या तो इतना फर्टिलाइज़र या इससे ज़्यादा फर्टिलाइज़र जो है, अ, जो है डालना पड़ेगा। तो हमें करना क्या है, हमें रेगुलेटेड यूज़ करना है। रेगुलेटेड इन द सेंस जो है कंट्रोल्ड, ठीक है, या हम ऑर्गेनिक जो है यूज कर सकते हैं। ऑर्गेनिक मैन्योर जो कि हम लोगों ने पढ़ा है साइंस में, ऑर्गेनिक मैन्योर जो है इसको हम यूज़ कर लेंगे तो इससे क्या होगा कि लैंड की जो है फर्टिलिटी जो है रिमेन जो है सेम रहेगी और जो है उसका जो है डिग्रेडेशन नहीं होगा। तो इस, इस ये करने से जो है हम इससे लैंड डिग्रेडेशन को बचा सकते हैं कि या तो अगर बहुत ज़रूरत हो तो रेगुलेटेड कंट्रोल्ड हम यूज़ करें फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स को, या जो है अगर पॉसिबल हो तो हम ऑर्गेनिक मैन्योर को यूज़ करें, ठीक है। तो इससे जो है ये हम बच सकते हैं। तो ये सब जो है ये इन्वायरमेंटल जो है हमारे थ्रेट्स है, जो तीन चार मैंने नाम जो है अभी बताया, लैंड डिग्रेडेशन हो गया, लैंडस्लाइड्स हो गया, सॉइल इरोजन हो गया, डी डिजर्टिफिकेशन हो गया, तो इसको हमें कैसे जो है बचाना है। तो ये जो है growing population and their ever growing demands lead to large scale destruction of forest cover and arable land. तो जो है जैसे जैसे हमारी पॉपुलेशन जो है बढ़ रही है तो हमें ज़्यादा जो है ज़रूरत पड़ रहा है, तो उसकी वजह से हम जो है बहुत वोलेटाइलिटी जो है लैंड का यूज कर रहे हैं, जैसे डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, जंगल को काट रहे हैं, वहाँ पे जो है हम आबादी को बसा रहे हैं। तो उससे हो क्या रहा है, हमें एग्रीकल्चर के लिए जो है ज़मीन हो सकता है कि वो ज़मीन बहुत अच्छी फर्टाइल हो, वहीं पे हम जो है बिल्डिंग्स वगैरह बना रहे हों। तो ये सब चीज़ों से जो है हमें प्रॉब्लम्स जो आ रही है और ये जो है फॉरेस्ट कवर ख़त्म हो रहा है एंड अरेबल लैंड जो जो है जो कृषि योग्य जो भूमि है वो भी जो है ख़त्म हो रही है। तो इन सबको हमें कैसे जो है कंजर्व करना है, तो कुछ जो है प्रोसेस है। जैसे देखिए ये है एफोरेस्टेशन। एफोरेस्टेशन मतलब क्या होता है, हमें जो है बहुत सारे पेड़ पौधे जो है लगाने हैं, ठीक है। जैसे कि अगर खाली ज़मीन पड़ा हुआ है तो हमें वहाँ पे पेड़ पौधे जो है लगाने हैं। लैंड रिक्लेमे रिक्लेमेशन जो है, लैंड रिक्लेमेशन क्या आता है कि जो conserving of waste land into land for suitable for cultivation, ठीक है। तो जो है जो बैरन लैंड है, ठीक है, तो हमें ट्राई करना है कि या वेस्ट लैंड है जो ऐसे ही पड़ा हुआ है उसको हमें जो है ट्राई करना है कि सूटेबल फॉर कल्टीवेशन जो है ये हो पाए, सूटेबल फॉर कल्टीवेशन, ठीक है। तो ये जो है लैंड रिक्लेमेशन में क्या है कि जो जो है वेस्ट लैंड हमारे पास है उसको हमें जो है सूटेबल फॉर कल्टीवेशन जो है बनाना है। अफर एफॉरेस्टेशन में क्या है कि हमें वनरोपण मतलब कि पेड़ पौधे जो है लगाना है। Regulated use of chemical and pesticide and fertilizer, मैंने जैसे अभी इसमें बताया कि लैंड डिग्रेशन में जो है यूज करते हैं केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स, तो उसको हमें रेगुलेटेड यूज़ करना है, मतलब कि controlled, controlled use of chemicals, fertilizer and pesticide, ठीक है। तो अगर कंट्रोल यूज़ करेंगे हम केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड का, तो उससे जो है हमारी ज़मीन की प्रॉपर्टी जो है बची रह सकती है। And checks on over grazing, over grazing मतलब क्या होता है, जो भी हमारे पास जो है चरागाह है उसका हमें जो है ओवर ग्रेजिंग जो है नहीं कराना है। तो इन, इन सब चीज़ों से हमें, हम जो है अपने लैंड को जो है कंजर्व कर सकते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमें लैंड को कंजर्व करने के लिए, ताकि इससे जो है हमारी जो क्लाइमेटिक कंडीशन जो है भी सही रहती है। तो इस ट्यूटोरियल क्लास में हम इतना ही कवर करेंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। NCERT tutorial by Deepak Academy, ये हमारा चैनल का नाम है। ये जब आप यूट्यूब में टाइप करेंगे NCERT tutorial by Deepak Academy तो हमारा चैनल आ जाएगा। वहाँ से जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि टाइमली जो है वीडियो आप लोगों को मिलता रहेगा। और हमारा एक साइट है W W W dot full expand dot com, इस पे exercise के आंसर जो है हमने इस पे अपलोड किया हुआ है, वहाँ से जाकर के आप आंसर को देख सकते हैं ताकि आप लोगों की टाइमली पढ़ाई होता रहे। और आप मैसेज करके हम लोगों से जुड़ भी सकते हैं, आप लोगों की जो भी प्रॉब्लम्स होगी एजुकेशन से रिलेटेड हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।